Good morning dear students. इस क्लास के तहत सभी विद्यार्थी ध्यान दें कि आज आप लोगों को English Reader Lesson 7 पढ़ना है, ठीक है। English Reader Lesson 7 chapter का नाम क्या है? The Man Who Wanted Nothing, मतलब वह आदमी जो कुछ नहीं चाहता। The man मतलब, the man मतलब that man, वह आदमी who wanted nothing, जो कुछ चाहता नहीं। तो अब इसमें एक स्टोरी है कि दुनिया में बहुत से कम आदमी ऐसे हैं, इंसान ऐसे हैं जो कुछ नहीं चाहते, ठीक है, क्योंकि सबके पास क्या है, बाय नेचर ह्यूमन ग्रीडी, मतलब प्रकृति से ही आदमी क्या होता है, लालची होता है। और बहुत कम, rarest of the rare man, जो क्या होता है, कुछ नहीं चाहता, जिसके पास कोई ग्रीड नहीं होती। अब पढ़ना है आप लोगों को, देखिए वाली डैड, वाली डैड लिखा ना, was a carpenter who lived alone and work hard the whole day long. Wali Dad was carpenter. Wali Dad एक क्या था? कारपेंटर मतलब बढ़ई। Who lived alone, जो अकेला रहता था, and work hard the whole day, और पूरे दिन कठिन मेहनत करता था, ठीक। His tastes were simple and his wants few. His taste were simple मतलब एंड ही वांट्स फ्यू, जो उसका टेस्ट था, टेस्ट मतलब होता है थिंकिंग, सोच, वो बहुत क्या थी, साधारण थी, और वह बहुत कम चीज़ों को क्या करता था, चाहता था। So he spend very little of the money he earned. So he spend very little of the money he earned, इसलिए वह जितना कमाता था उसमें से बहुत कम पैसे खर्च करता था। वन डे ही फाउंड, एक दिन वह पाया, that the jar in which he kept his money, कि वह जार मतलब घड़ा जिसमें वह पैसा रखता, ठीक है, was full of the brim, वो कहाँ तक भराई, ब्रिम मतलब घड़े के जो, मतलब उसका क्या होता है, ऊपर का शकरा भाग, मतलब उसके मुंह तक भर के आ गई, गर्दन कह सकते हैं ना घड़े की जो वहां तक होती है। चलिए आगे देखिए, I must empty it, मैं अवश्य ही इसे खाली कर दूंगा। ही थॉट, उसने सोचा, और अथवा I will have no container for my money, अथवा I will have no container, मेरे पास कोई अन्य कंटेनर भी नहीं होगा, किसके लिए, पैसे के लिए। He took the jar to the local jeweller, वो उस जा, जार को एक जो पास का स्वर्णकार था उसके पास ले गया। Emptied its content on the floor और उसमें जो भरा हुआ मतलब पैसा था उसको फर्श पर क्या कर दिया? खाली कर दिया। And asked the jeweller to give him a bracelet worth the sum और उसने ज्वेलर से कहा कि जितना भी मतलब क्या है, इसकी कीमत है उसका वो एक क्या दे दे? Bracelet worth the sum. Bracelet मतलब कंगन। The jeweller gave him a pretty little bracelet made of gold. स्वर्णकार ने मतलब सुनार ने उसको एक सुंदर छोटा सोने का बना हुआ क्या दिया? कंगन दिया। Wali Dad wondered what he should do with the bracelet. Wali Dad किसमें हो गया? आश्चर्य में हो गया कि वह इस कंगन को करेगा क्या। He saw a merchant at the head of a line of camels laden with goods and asked him where he was going. उसने देखा कि व्यापारियों का जो हेड है, ठीक है, of a line of camels, head of a line of camels मतलब कई ऊँट व्यापारियों के पंक्ति से क्या हो रहे थे, जा रहे थे, लदन विथ गुड्स जो सामान से भरे थे। And asked him where he was going, और वह पूछता है, कौन, वली डैड पूछता उस व्यापारी से कि कहाँ वह जा रहे थे। To the palace said the merchant, व्यापारी ने कहा कि हम कहाँ जा रहे हैं, महल को। Importantly the princess had ordered some cloth. Importantly the prince had ordered some cloths, मतलब कुछ आयातित कपड़ों को राजकुमारी ने आदेश दिया है लाने के लिए। चलिए ठीक है। Will you give her this bracelet too? अब वली डैड कहते हैं कि क्या इस ब्रेसलेट को भी आप उन्हें दे देंगे, किसको, प्रिंसेस मतलब राजकुमारी को। सेड द कारपेंटर, कारपेंटर ने कहा। हैंडलिंग ओवर द ब्रेसलेट, उस ब्रेसलेट को देते हुए, he had bought to him He had bought to him, जो उसने उनके लिए क्या किया था, खरीदा था। Tell her it is gift from Wali Dad, और उसे बता देना ये वली डैड का क्या है, उपहार है राजकुमारी के लिए, हर के लिए। चलिए, the princess like the bracelet, राजकुमारी ने उसे पसंद किया कंगन को, and send him a camel load of the finest silk in return, और उसने उसके बदले में वली डैड को ऊँट, एक ऊँट से भरा हुआ सुंदर, मतलब क्या भेजा, सिल्क उसके बदले में दे दिया। सिल्क मतलब कपड़े होते हैं सिल्क के, रेशम से बने हुए। अब यहाँ तक समझ में आया। लास्ट पैराग्राफ देखिए, what will I do with these silks, मतलब हम इन सिल्क्स के साथ क्या करेंगे। ग्रोन्ड वली डैड, वली डैड मतलब गुर्राते हुए कहे, when the merchant brought the heavily laden camel to him, जब व्यापारी उसके पास भारी भरकम लदे हुए, मतलब किससे, ऊँट पर सिल्क से आया, give them to someone else, तो बोलता है किसी और को दे दीजिएगा। सजेस्ट द मर्चेंट, मतलब उस व्यापारी ने कहा चलो ठीक है दूसरे को दे देना। हु, वो कहता है किसे। अब यहाँ तक हो गया पहला पैराग्राफ, मतलब पहला पेज। अब दूसरे में देखते हैं क्या होता है। परहैप्स द सुल्तान ऑफ, ठीक है, केस, संभवतः यह जो देना है किसको देना है, सुल्तान जो है कहाँ के, केस के। So Wali Dad sent the silk to the Sultan, इसलिए वली डैड ने सिल्क को सुल्तान के पास भेज दिया। Who delighted with the gift, जो बहुत खुश हुआ उस उपहार से। Send him six of his finest horse, और उसने इसके बदले में अपने छह सुंदर घोड़े भेज दिए। Wali Dad send them to the princess. अब वली डैड ने क्या किया, उन घोड़ों को करता क्या, वो बड़ा ही आदमी था, वो किसके पास भेज दिया, फिर से राजकुमारी के पास भेज दिया। Who is this Wali Dad and why is he sending me gift, अरे ये वली डैड है कौन और मुझे गिफ्ट क्यों भेजता है। शी आस्क्ड हर एडवाइजर, उसने अपने सलाहकार से पूछा। Probably somebody wants to impress you with his wealth, संभवतः कोई ऐसा व्यक्ति है जो आपको अपने मतलब धन से प्रभावित करना चाहता है, इम्प्रेस करना चाहता है, मतलब खुश करना चाहता है। सेड द एडवाइजर, सलाहकार ने कहा, send him a gift that he can not match, That will humble his pride. Send him a gift, उसे एक उपहार भेजिए, that he can not match, जिसके बदले में उसके पास कुछ ना हो। That will humble his pride, जो उसके घमंड को क्या कर दे, विनम्र कर दे। चलिए, the princess sent him two mules laden with silver. राजकुमारी ने उसे बीस खच्चरों से लदा हुआ क्या भेजा, चांदी। Not wishing to be burdened by so much wealth, अरे इतने धन का भार तो मुझसे सहा नहीं जाएगा, मैं इच्छा नहीं रखता। Wali Dad send the silver to the Sultan. Wali Dad ने उस सिल्वर को, चांदी को किसको भेज दिया, सुल्तान को। The Sultan was perplexed, और सुल्तान पूरी तरह से परप्लेक्स्ड हो गया, मतलब इम्प्रेस्ड हो गया, खुश हो गया। ओके, मतलब हैरान हो जाना, परप्लेक्स्ड का मतलब। चलिए, who is the Wali Dad, ये वली दैद है कौन? And why is he sending me gift, और मुझे उपहार क्यों भेज रहा है? He asked his adviser, उसने अपने सलाहकार से पूछा। Probably somebody wants to impress you, संभवतः कोई आपको क्या करना चाहता है, प्रभावित करना चाहता है। You with his wealth, अपने धन से। सेड the adviser, adviser मतलब सलाहकार ने कहा। Send him a gift that he can not match, उसे तो ऐसा उपहार भेजिए जिसके बदले में उसके पास कुछ हो ही ना। That should humble him, जो उसे क्या कर देगा, विनम्र कर देगा। The Sultan sent Wali Dad twenty car loads of precious stones which Wali Dad promptly returned to the princess. सुल्तान ने उसे बीस कार्ट लोड्स मतलब बैलगाड़ी से भर करके कीमती पत्थरों को दिया, मतलब जेवरात कह सकते हैं। Which Wali Dad promptly return to the princess, जिसे कि वली डैड ने सीधे राजकुमारी को भेज दिया। The princess Rajkumari, her curiosity piqued decide to pay him a visit. राजकुमारी की जो उत्सुकता थी ना, बेचैनी थी, उसने निर्णय लिया कि अब हमें एक बार वली डैड से क्या करना पड़ेगा, मिलना पड़ेगा। She set out secretly taking only her maid with her. Secretly मतलब चुपके से उन्होंने अपनी यात्रा प्रारंभ कर दी, अपने साथ केवल अपनी एक दासी लेकर के। Their queries cool them to the humble dwelling of the carpenter. Their queries, उनकी जो इंक्वायरी थी मतलब जानकारी थी, कूल देम उन्हें शांत कर देती है, to the humble dwelling of the carpenter, उस बढ़ई के सिंपल निवास स्थान से, मतलब उसका सिंपल रहन सहन से वो क्या हो जाती हैं, शांत हो जाती हैं। As they were looking around in bewilderment, a handsome man of regal bearing came riding towards them. As they, जैसे कि वह वर लुकिंग मतलब देख रहे थे, अराउंड चारों तरफ, in bewilderment a handsome man of regal bearing came, एक चकाचौंध वाला सुंदर आदमी, रीगल वियरिंग मतलब जो राजशाही कपड़े पहने हुआ था, केम राइडिंग टुवर्ड्स देम, उनकी तरफ घोड़े से क्या हुआ, आया। It was the Sultan of Kess. देखिए इट सुल्तान के लिए प्रयोग किया गया, ये दूसरा कोई नहीं था, कहाँ का, केस का सुल्तान था। He too decide to make the acquaintance of the mysterious Wali Dad. उसने भी निर्णय लिया था टू मेक द एक्वेटेंस मतलब परिचय करने का, ऑफ the mysterious वली डैड, उस रहस्यमयी वली डैड मतलब जो क्या, क्या थे, carpenter. The Sultan and the princess fell in love with each other. सुल्तान और राजकुमारी दोनों एक दूसरे के प्रेम में पड़ गए। एट फर्स्ट साइट, पहले ही दृश्य में। आफ्टर अ शॉर्ट कोर्टशिप मतलब थोड़ी सी आवा भगत के बाद, कोर्टशिप मतलब क्या होती है, खातिरदारी। दे अनाउंस्ड देयर मैरिज, वह अपनी शादी की घोषणा कर दिए। Wali Dad was now a famous man. Wali Dad अब एक क्या हो गया था, प्रसिद्ध आदमी। As he refuse to go to either of their palace, जैसे कि उसने मना कर दिया दोनों महल जाने के लिए, मतलब ना तो प्रिंसेस के महल ना ही किसके, मतलब सुल्तान के महल। The princess and Sultan send him a chest full of gold. सुल्तान और राजकुमारी ने उन्हें चेस्ट फुल ऑफ गोल्ड मतलब पूरा भर करके क्या भेजा, सोना। But it was never delivered, लेकिन यह कभी पहुँचा नहीं। When Wali Dad saw the Sultan's men, जब वली दैद ने सुल्तान के आदमियों को देखा, ब्रिंगिंग द गोल्ड, सोना ले आते हुए, ही फ्लेड द विलेज, वो गाँव से, फ्ली का सेकंड फॉर्म होता है फ्लेड, गाँव छोड़ करके भाग गया। And was never seen again, और दोबारा फिर दिखाई नहीं पड़ा। ये आपका क्या है, चैप्टर सेकेंड।
अब इसमें देखिए वर्ड मीनिंग है। अब आप लोग यहाँ पर ऐसे वीडियो रोकिएगा, वर्ड मीनिंग नोट कर लीजिएगा। जैसे कारपेंटर बढ़ई, ब्रिम किनारा, कंटेनर बर्तन, वांडर्ड आश्चर्यचकित होना, मर्चेंट व्यापारी, वेल्थ धन, मोल्स खच्चर, परप्लेक्स्ड हैरान हो जाना, हम्बल विनम्र, स्टोन्स पत्थर, क्यूरियासिटी उत्सुकता, ड्वेलिंग रहना, एक्वेटेंस मतलब जानकार, परहैप्स शायद, मिस्टीरियस रहस्यमय। ओके, वर्ड मीनिंग आप लोग नोट कर लीजिएगा। ये जो एक्सरसाइज दी गई है ना, इसको आप लोग पढ़ेंगे, पढ़ करके अपने से भरेंगे, बाद में हम आंसर भेजेंगे तो उसको आप लोग टिक कर लेंगे। एक फिल इन द ब्लैंक भी आप लोग चैप्टर पढ़िएगा, वहाँ से fill in the blank pencil से अपने बुक में भर लीजिएगा। इसके बाद ट्रू फॉल्स है, इसको भी आप लोग अभी अपने से करेंगे, जब एक्सरसाइज भेजेंगे तब आप लोग कंप्लीट करेंगे। ओके, इसके बाद देखिए ये क्वेश्चन आंसर है। Who was Wali Dad? What did Wali Dad do when his jar got full with money? ठीक, whom did Wali Dad gift his bracelet and why? Where did princess and Sultan meet? How did Wali Dad become famous? ये आप लोग पांचों क्वेश्चन भी वीडियो रोक करके नोट किए रहिएगा, आंसर बीच में भेजा जाएगा तो आप लोग लिख लेंगे। अब यहाँ पर क्लीवर देखिए, इसको क्लीवरली करना है, लवली करना है, ये ग्रामर का पोर्शन है, जब ग्रामर पढ़ाया जाएगा तो वहाँ पर आपको बताया जाएगा। अब आप लोग क्या करेंगे, आपका ये जो लेसन कंप्लीट हुआ, ठीक है, क्या है, The Man Who Wanted Nothing, आप लोग इसको कम से कम दो तीन बार रीड करके हिंदी अर्थ समझ लीजिएगा। Thank you for this class.